नमस्कार। सारनगांठ यानी कि hernia क्या होता है, आइए मैं आपको बताता हूँ। मैं हूँ doctor Parth Gajjar, sunflower multispeciality hospital के साथ जुड़ा हुआ। Hernia डेवलपमेंटल स्टेज की वजह से हो सकता है या उम्र के साथ ओल्ड एज की वजह से हो सकता है। डेवलपमेंटल स्टेज की वजह से होने वाला hernia बच्चों में देखा जाता है, उसको कंजेनिटल hernia बोलते हैं। ये जो डेवलपमेंट के टाइम गोटियाँ नीचे आती है, वो जो रास्ता होता है वो खुला रह जाता है और उसकी वजह से इसके अंदर आंत आ जाते हैं, इसको hernia कहते हैं। दूसरा एज की वजह से होता है। एज के साथ साथ मोटापा, छाती की बीमारियां, स्मोकिंग, कॉन्स्टिपेशन या हैवी वेट लिफ्टिंग, ये सारी चीज़ों की वजह से मसल की वीकनेस हो जाती है। ये मसल की वीकनेस होने की वजह से ये आंत गुब्बारे की तरह अंदर शरीर के अंदर से बाहर आने लग जाते हैं और इसको hernia कहते हैं। इसकी दवाई से कोई इलाज नहीं हो सकता। दो तरीके से ऑपरेशन हो सकते हैं। एक कम दर्द वाला छोटे चीरे वाला लेप्रोस्कोपी यानी कि दूरबीन से ऑपरेशन होता है और दूसरा बाहर से चीरे का ऑपरेशन होता है। इसमें आराम वगैरह ज़्यादा करना पड़ता है। आ, दोनों ऑपरेशन में कुल मिला के ये करना होता है कि बाहर से हम एक जारी जहाँ पे वीकनेस मसल की हो रखी है वहाँ पे जारी लगानी होती है। ये दो मोस्ट कॉमन hernia होते हैं, एक इंग्वाइनल hernia और दूसरा अम्बिलिकल hernia. Umbilical hernia ज़्यादातर फीमेल्स में देखने को मिलता है और इंग्वाइनल hernia ज़्यादातर मेल्स में देखने को मिलता है। ये सारी चीज़ों का अवॉइड करने के लिए आप आपका muscle tone by exercising, specially core strengthening exercises करके अवॉइड कर सकते हैं। बाकी ये सब चीज़ों के Treatment के लिए मैं और मेरी टीम अवेलेबल है sunflower multi speciality hospital Naranpura में। Thank you.